So MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपका जंतु विज्ञान। देखो बायोलॉजी में एक होता है आपका बॉटनी और एक होता है आपका जूलॉजी, दोनों से क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो चलिए यहाँ पर डिस्कस हम कर लेते हैं जूलॉजी। पहला क्वेश्चन है ब्लड is combination, यानी कि जो आपका रक्त है, जो आपका रुधिर है, वो किसका बना हुआ होता है। चार ऑप्शन हमारे सामने अवेलेबल है। ऑप्शन फर्स्ट प्लाज्मा और रुधिर का, ऑप्शन सेकंड प्लाज्मा और आरबीसी का, ऑप्शन थर्ड प्लाज्मा और डब्ल्यूबीसी, या फिर उपयोग में से कोई नहीं। इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? तो देखिए आपका जो ब्लड है वो बना हुआ होता है एक तो प्लाज्मा से, ठीक है, और रुधिराणु यानी कि ब्लड सेल से। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा पहला वाला। थोड़ा सा डायग्राम से भी आपको समझा देते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आपका जो ब्लड है प्लाज्मा इसमें 55%, ठीक है, और वाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट 4%, ठीक है, और जो आपका रेड ब्लड सेल है ना वो 41%, इस प्रकार से आपका रहता है। तो इस प्रकार से कंपोजिशन होता है आपका रक्त का। सो इसी कारण इसका राइट ऑप्शन फर्स्ट वाला हो जाएगा, प्लाज्मा और रुधिराणु। अगला क्वेश्चन है आपका question number second, the class of termite is, यानी कि दीमक का वर्ग कौन सा है। दीमक सब जानते होंगे, खेतों में काफी सारे दीमक होते हैं, तो इसका वर्ग आपको बताना है। ट्रेमोटोडा, इंसेक्टा या फिर टर्बिलेरिया या फिर आर्थ्रोपोडा। तो इसका राइट ऑप्शन देखो, दीमक ये खेतों में काफी नुकसान पहुंचाते हैं, तो जो कृषि बैकग्राउंड के विद्यार्थी होंगे उनको तो पता होगा। तो दीमक का वर्ग होता है इंसेक्टा, ठीक है। और दीमक अगर आपको पता नहीं है तो थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको हमेशा के लिए याद हो जाए। आपने खेतों में मिट्टी में इस प्रकार के अवश्य दिखे होंगे कीड़े, ठीक है, इस प्रकार के, इनको बोला जाता है दीमक। इस प्रकार के ये मिट्टी को बहुत ही खराब कर देते हैं और फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं दीमक। तो चलिए वापस आ जाते हैं क्वेश्चन के ऊपर। I hope आपको दीमक समझ में आ गया होगा। और हाँ, इसका डायग्राम देख के आपको पता लग गया होगा कि ये कौन से वर्ग में आने वाला है। सो हाल ही में आपने देखा जो आपका दीमक था वो बिल्कुल उसमें संधि युक्त पेड़ थे, यानी कि वो सीधा सीधा इंसेक्टा में आएगा, ठीक है, इंसेक्टा में, यानी कि कीड़े मकोड़ों की श्रेणी में उसको रखा जाता है, ठीक, ओके। अगला क्वेश्चन आता है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टिंग, मनुष्य तथा मेंढक की आरबीसी में मुख्य अंतर आपको बताना है। The difference between RBC of human and frog. तो यहाँ पर चार ऑप्शन देख लो आप पहले।
मनुष्य की आरबीसी बहुकेंद्रीय होती है। हीमोग्लोबिन, थोड़ा सा इसको स्मॉल कर लेते हैं। हीमोग्लोबिन मनुष्य के आरबीसी में होता है, मेंढक में नहीं होता। मनुष्य की आरबीसी में केंद्रक होता है, मनुष्य की आरबीसी में केंद्रक नहीं होता। बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। I hope आपने सिलेक्ट कर लिया होगा। देखिए हमारा जो ब्लड होता है उसमें आरबीसी होती है, बट आपने नोटिस किया होगा जब आपने एनसीईआरटी पढ़ा होगा इलेवेंथ में ट्वेल्थ में, तो एक चीज़ आपने नोटिस की होगी, जो यहाँ पर हमारा ब्लड होता है ना उसमें केंद्रक नहीं पाया जाता। चलो मैं डायग्राम भी दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए, ये है हमारा ब्लड सेल आरबीसी और ये है मेंढक का आरबीसी। तो मेंढक के आरबीसी में देखो कितने सारे यहाँ पर केंद्रक है, हर एक कोशिका में केंद्रक, ठीक है, जबकि हमारे जो आरबीसी है ना उसमें एक भी केंद्रक नहीं है। तो यहाँ पर बहुत ही बड़ा अंतर हो गया। मेंढक की आरबीसी में केंद्रक होता है, मनुष्य की जो आरबीसी है ना उसमें केंद्रक नहीं होता है। सो इस प्रकार समझ के हमको आंसर देना होता है। और ऐसे अगर आपने सारे क्वेश्चन कर दिए तो आपका तो टॉपर लिस्ट में नाम आ जाएगा और आकर रहेगा देखना। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा कि केंद्रक विहीन होता है, टिक लगा दो इस पर ऑप्शन डी पे। अगला क्वेश्चन याद रखना, अगली बार अगर क्वेश्चन आ जाए ना तो आपको ये करके आना है। सिल्वर पीस रिलेटेड टू, यानी कि सिल्वर पीस होती है ना, किस वर्ग से संबंधित होती है। यहाँ पर ऑप्शन है पीसीज से, यहाँ पर दे रखा है इलास्मोब्रांच, इंसेक्टा, ट्रेमेटोडा। तो ऐसे में विद्यार्थी क्या करते हैं कि सिल्वर पीस, वो सोचते हैं कि मछली का वर्ग है तो यहाँ पर पीसीज होगा, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर सिल्वर पीस पहले बात तो पीस होती नहीं है, वो दूसरे वर्ग में रखा जाता है। और अगर आपने कभी भी सिल्वर पीस को नहीं देखा है तो चलो मैं पहले आपको सिल्वर पीस दिखाता हूँ। यहाँ पर जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये होता है आपका सिल्वर पीस, क्योंकि इसका जो रंग है ना वो बिल्कुल चांदी की तरह, सिल्वर की तरह होता है, इसीलिए इसको सिल्वर पीस बोला जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो ये आपका सिल्वर पीस है और इसमें भी बिल्कुल जो आपका मकड़ी होता है, मच्छर होता है, मक्खी होता है, उसी प्रकार के संधि युक्त क्या है, पैर है। तो इसमें संधि युक्त आपके पैर है ना, तो समझ जाओ इसको कौन से वर्ग में रखा जाएगा। ऑब्वियसली बात है इंसेक्टा में, ना कि पीसीज में, ठीक है। तो ये होता है आपका सिल्वर पीस। सो यहाँ पर इसी कारण इसको इंसेक्टा में रखा जाता है। हर एक क्वेश्चन को समझाऊंगा आपको, हर एक दिमाग में जाएगा और चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है, हर एक एमसीक्यूज आपको मिलेंगे, पूरी की पूरी तैयारी आपकी होने वाली है। तो इंसेक्टा हो जाएगा आपका, ठीक है। अगला, यहाँ पर है सिलोम की पेरिटोनियम में पाई जाती है, the peritoneum of coelom contain, ठीक है। तो देखो सबसे पहले समझना होता है आपको कि पेरिटोनियम क्या होता है, सिलोम क्या होता है। तो देखो विद्यार्थियों, आपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में हमारा जो शरीर के अंदर के पार्ट है वो आपने देखे होंगे कि कौन-कौन से स्किन होती है, मसल्स होती है, है ना, बोन्स होती है। तो अंदर के जो ऑर्गन है वो पेरिटोनियम से कवर होते हैं। चलो डायग्राम से समझ लेते हैं इसको भी। देखो विद्यार्थियों, हमारा शरीर कुछ इस प्रकार का होता है। हमारे शरीर में ऊपर ही ऊपर क्या होती है, चमड़ी यानी कि स्किन होती है, ठीक है। स्किन के जस्ट नीचे होता है आपका सबकुटेनियस टिश्यू और उसके नीचे होता है आपका मसल्स, ठीक है। और उसके अंदर फिर आते हैं आपके काफ़ी सारे, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ऑर्गन वगैरह। तो इसमें आप देख पा रहे होंगे जैसे हमारा शरीर को ओपन अगर हम करके देखें तो ये स्किन मसल्स ये तो यहाँ पर ही ख़त्म हो जाती है। अंदर फिर इस प्रकार कैविटीज़ होती है जिसमें हमारे अंग रहते हैं, जैसे कि स्टोमक हो गया, है ना, छोटी आंत हो गई, बड़ी आंत हो गई, किडनी हो गई, ये सारे कहाँ पर रहते हैं, गुफा में रहते हैं अंदर। तो इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो इसको ऐसे कर लेते हैं, जैसे मान लो एक कोई शरीर है, इसको काट रखा है, है ना, तो ये ऊपर ऊपर तो चमड़ी हो गई ये वाला हिस्सा, और अंदर ये ब्लड वेसल्स हो गई, है ना, आर्टरी वेन वगैरह सब हो गई। तो इस प्रकार आप समझ सकते हो कि हमारे जो अंदर के ऑर्गन होते हैं ना वो किससे कवर होते हैं। जैसे कि स्किन आपका हो गया, मसल्स आपका हो गया, और ये आपका कॉलम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पेरिटोनियम ये वाला हिस्सा हो गया, ये होता है आपका पेरिटोनियम। इधर देखो आप, यानी कि हमारे जो ऑर्गन होते हैं यानी कि अंग होते हैं, जैसे कि किडनी हो गया, स्टोमक हो गया, ये जिससे कवर रहते हैं उसको पेरिटोनियम बोलते हैं। सो यहाँ पर आपकी सिलोम की जो पेरिटोनियम है ना वो स्क्वैमस एपिथेलियम वहाँ पर बना होता है, उसमें पाई जाती है। तो स्क्वैमस एपिथेलियम इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। और पेरिटोनियम क्या होता है, आपके शरीर के अंदर की संरचना में जो अंग को कवर रखता है वो होता है पेरिटोनियम। तो इसका स्क्वैमस एपिथेलियम हो जाएगा। अगला है आपका मोल्टिंग हार्मोन क्या होता है। The moulting hormone वृद्धि हार्मोन होता है, या फिर एक्डाइजोन होता है, या फिर दोनों होते हैं, या फिर पैराथार्मोन हार्मोन होते हैं, बताइए। तो यहाँ पर सबसे पहले समझना जरूरी है मोल्टिंग हार्मोन। तो देखो हमने हार्मोन पढ़े, ठीक है, बट हमने मोल्टिंग के बारे में नहीं सुना होगा इंसान के ऊपर, यानी कि मनुष्य के ऊपर। यानी कि ये हार्मोन है ना मनुष्य में तो होता नहीं है, बट किसी दूसरे जानवर या पक्षियों में अवश्य होता होगा। तो चलिए देख लेते हैं किसमें होता है। ये जो आपका मोल्टिंग हार्मोन है ये अधिकतर कीड़े मकोड़ों में पाया जाता है, जैसे तितली हो गई, मच्छर हो गया, है ना, मक्खी हो गई, इनमें पाया जाता है ये मोल्टिंग हार्मोन। तो ये आपको याद होना चाहिए, इंसानों में नहीं होता। कीड़े इंसेक्टिसाइड यानी कि इंसेक्टा जो वर्ग होता है ना उसमें पाया जाता है आपका मोल्टिंग हार्मोन।
सो यहाँ पर आप मोल्टिंग हार्मोन को एक डाइजोन भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? एक डाइजोन, याद हो जाएगा ना, एक डाइजोन। नाम तो देखो याद रखना होगा आपको, एक डाइजोन, ठीक है, इतना सा आपको याद रखना है। ये इसका राइट ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन आपका आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कि आपका जो फुफ्फुस को घेरने वाली झिल्ली है वो क्या कहलाती है? The serous membrane covering of lungs. आपने देखा होगा जब आपने रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा होगा ना, तो आपके जो लंग्स है वो एक झिल्ली द्वारा कवर रहते हैं। क्या बोला जाता है उसको? पेरिकार्डियम, फ्लूरा, पेरिटोनियम या फिर हस्तमाकार उपकला। चलो इसको डायग्राम से समझ लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये है आपके लंग्स, ठीक है, और लंग्स के चारों ओर आपको पता होगा फ्लूइड भरा रहता है थैलीज में, और उस थैलीज को आप क्या बोलते हो? फ्लूरा, ठीक है। और ये प्रोटेक्ट करती है बाहर की चोटों वगैरह से। इस प्रकार भी आप देख सकते हो आपके फेफड़े कवर रहते हैं, तो इसको आप फ्लूरा बोल सकते हो। चारों ओर जो झिल्ली है ना, इसको फ्लूरा आप बोल सकते हो। तो डायग्राम से तो आपको हर एक चीज याद हो जाती है आपके जूलॉजी में। सो, अगर आपको डायग्राम भी पता है, बहुत कुछ आप कर सकते हो। राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्लूरा, ठीक है। अगला है, एक डाइजोन हार्मोन स्रावित होता है। एक डाइजोन हार्मोन स्रावित होता है, अभी हम पढ़ के आए एक डाइजोन के बारे में, तो बताओ क्या होगा? वेरी सिंपल, याद रखना, प्रोथोरेसिक ग्रंथि से, ठीक है, प्रोथोरेसिक ग्रंथि से होता है, देख सकते हो आप। अगला है आपका उपास्थि की उत्पत्ति करने वाली कोशिकाएं, cell that form cartilage, fibroblast, osteoblast, chondroblast, उपकला। उपास्थि की उत्पत्ति करने वाली कोशिकाएं। और हाँ, यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि उपास्थि होती क्या है, ठीक है। तो चलो इसको भी डायग्राम से हम समझ लेते हैं। देखिए विद्यार्थियों, आपके शरीर में होती है एक तो बोन, और बोन से थोड़ी सी कमजोर होती है कार्टिलेज, ठीक है, यानी कि उपास्थि। बोन काफी मजबूत होती है, जबकि कार्टिलेज होता है ना वो थोड़ा मुलायम होता है, यानी कि आप हाथ से मोड़ सकते हो कार्टिलेज को। कार्टिलेज और बोन में यही अंतर होता है, जबकि बोन को आप मोड़ नहीं सकते। जैसे कि आपका कान हो गया, तो कान को तो आप मोड़ सकते हो, बट आपको पता होना चाहिए कान में हड्डी नहीं होती, इसमें कार्टिलेज होता है ओनली, ठीक है। जैसे आपके जो रीढ़ की हड्डी में बीच बीच में होते हैं ना डिस्क, वो भी कार्टिलेज के होते हैं। यहाँ तक कि आपके नाक में भी कार्टिलेज का होता है। तो ये होता है आपका कार्टिलेज, यानी कि हड्डी से थोड़ा मुलायम वाला हिस्सा को आप कार्टिलेज बोल सकते हो।
और ये किसका, किस प्रकार से आपका बना हुआ होता है उसको देख लेते हैं। सो बेसिकली इसका आंसर हो जाएगा कॉन्ड्रोब्लास्ट, ठीक है, कॉन्ड्रोब्लास्ट। चलते याद रखना कॉन्ड्रोब्लास्ट को, और चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, सिलेक्शन आपका हो जाएगा, बस आप याद करते जाओ इनको। अगला क्वेश्चन है इंड्यूस ब्रीडिंग टर्म यूज, यानी कि प्रेरित ब्रीडिंग शब्द प्रयोग होता है। बहुत ही आसान है, थ्योरी वाला क्वेश्चन मान सकते हो आप, थ्योरी वाला क्वेश्चन है और आपने पढ़ा होगा। ये यूज होता है आपके मत्स्य पालन में, ठीक है, मत्स्य पालन में होता है प्रेरित ब्रीडिंग शब्द का प्रयोग, मत्स्य पालन। अगला है आपका the germinal epithelium of gonads, यानी कि जनादों की जनन उपकला है। जो अधिकतर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं ना, उसकी उपकला किसकी बनी हुई होती है आपको बताना है। और देखो चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है, काफ़ी सारे विद्यार्थी कमेंट कर देते सर पीडीएफ हमको चाहिए, तो पीडीएफ आपको MKS अकेडमी ऐप पर मिल जाएगा। MKS अकेडमी ऐप को डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, बट यहाँ पर समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इनको। तो यहाँ पर थोड़ा सा डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आपका ओवरी होता है, आपका टेस्टिस होता है, ठीक है। तो ये एक प्रकार से इसमें कौन सा एपिथेलियम आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। स्पर्म का फॉर्मेशन कैसे होता है, ओवम का कैसे होता है। सो इसका आंसर हो जाएगा सरल घनाकार उपकला, ठीक है, याद रखना सरल घनाकार उपकला, सिंपल क्यूबिकल एपिथेलियम। अगला है आपका, और ये तो मैंने आपको अच्छे से पढ़ा रखा है, फैट सोलेबल विटामिन कौन सी है, वसा में घुलनशील विटामिन कौन सी है, और विटामिन से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनता है। इसके ऊपर स्पेशल वीडियो भी मैंने बना रखा है, आपने अगर चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा होगा तो आपने देख भी लिया होगा। और वैसे भी आपको पता है कि एक और दूसरा चैनल है JK loan job channel, subscribe नहीं किया तो कर लेना, वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है। तो देखो एक होता है जल में घुलित विटामिन और एक होता है आपका वसा में घुलित विटामिन। तो इसके लिए भी थोड़ा सा अगर डायग्राम पता है तो इस क्वेश्चन को आप कर सकते हो। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे टू टाइप्स विटामिन होता है, क्या होता है फैट सोलेबल यानी कि वसा में घुलित, पर एक होता है जल में घुलित यानी कि वाटर सोलेबल। तो सिंपल है कि वाटर में तो दो ही विटामिन होते हैं, बी और सी, बस बी और सी, और जबकि बाकी के सब फैट में सोलेबल होते हैं। तो बस आपको तो वाटर वाला याद करना है, फैट वाला तो ऑटोमेटिक याद हो जाएगा आपको। तो वाटर वाला मैंने आपको डायलॉग बताया था कि डब्ल्यू बी सी से याद रख लेना, डब्ल्यू बी सी यानी कि वाटर में सोलेबल है विटामिन बी और सी, ऐसे याद रख लेना आप। तो इधर भी बी और सी तो दे रखा है ना, वेरी इजी।
सब कुछ इजी हो जाएगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है ना, सब इजी हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन तो आपको मिलते रहेंगे सिलेक्शन होने तक। तो देखो फैट की बात करें तो फैट में ये दो हट जाएंगे और बाकी सारे आ जाएंगे, ठीक है। सो अभी आपने सीखा कि डब्ल्यूबीसी यानी कि वाटर में सोलेबल है बी और सी। तो इधर बाकी के वसा में घुलनशील, यहाँ पर घुलने वाले विटामिन कौन से है अब बताओ आप। तो देखो यहाँ पर वसा में ए बी है, डी बी है और ई बी है और के बी, यानी कि सभी आंसर हो जाएगा हमारा। होगा कि नहीं होगा? होगा, क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे वसा में घुलने वाले हैं। तो ये किसका आंसर सभी हो जाएगा ऑल। अगला है मछली मुख्य स्रोत है। आपका जो फिश होती है ना वो किसका सोर्स है, उसमें क्या पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन या फिर सभी। वेरी सिंपल, देखो कार्बोहाइड्रेट तो होता है मीठी चीज़ों में, जैसे आपका शक्कर हो गया, गुड़ हो गया, उसमें होता है। वसा पाया जाता है तेल, घी में, यानी कि चिकने वाली चीज़ों में। और बचा क्या? प्रोटीन। तो ऑब्वियसली बात है आपका प्रोटीन राइट ऑप्शन हो जाएगा इसका, मछली में प्रोटीन होता है, ठीक। अगला क्वेश्चन अगेन विटामिन से, और मैंने पहले बोल रखा है कि विटामिन से तो तीन चार क्वेश्चन बनते हैं आपके। The other name of vitamin A, vitamin A का दूसरा नाम आपको बताना है। और मैंने आपसे बोला था कि हर एक विटामिन का केमिकल नेम आपको याद करना है। इसके लिए पूरा चार्ट मैंने आपको दिखाया था कि विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है, बी का क्या है, सी का क्या है, डी का क्या है, यहाँ तक कि ट्रिक भी मैंने आपको बताई थी। चलो अगेन उसका रिवीजन कर लेते हैं। देखो अगर आपको केमिकल नेम याद करना है तो इसके लिए सिंपल सी ट्रिक होती है, रत एक टोपी, ठीक है। तो रत एक टोपी, जिसमें र का मतलब होता है रेटिनॉल, ठीक है, थ का मतलब होता है थायमिन, ए का मतलब होता है एस्कॉर्बिक अम्ल, क का मतलब होता है कैल्सिफेरॉल, टो का मतलब टोकोफेरॉल, फी का मतलब फिलोक्विनोन। सिंपल, रत एक टोपी, ये डायलॉग है और ये आपका केमिकल नेम। तो हर एक विटामिन का अपना अपना केमिकल नेम होता है और एग्जाम में आपसे पूछा जाता है, तो याद कर लेना, अभी भी टाइम है। विटामिन ए को बोलते हैं रेटिनॉल, बी को बोलते हैं थायमिन, सी को बोलते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल, डी को कैल्सीफेरॉल, ई को टोकोफेरॉल और के को फिलोक्विनोन। इतना सा आपको याद रखना है। अब आप बोलोगे सर यहाँ पर विटामिन के जो बी के कॉम्प्लेक्स है, जैसे कि vitamin A, vitamin B two, vitamin B four five, ठीक है, तो इसके लिए भी ट्रिक हमने बना रखी है। थोड़ा न्यू पेंट पर बासा, यानी कि बी वन को थायमिन, बी टू को राइबोफ्लाविन, बी थ्री को नियासिन, बी फाइव को पैंटाथोनिक अम्ल, B six pyridoxine, B seven biotin, B twelve cyanocobalamin. बस ये केमिकल नेम आपको पता होना चाहिए। और ये तो चार्ट आपको टेलीग्राम पर चैनल पे भी मिल जाएंगे, टेलीग्राम को फॉलो कर लेना अगर ये आपको चाहिए तो, लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। सो एग्जाम में अगर आपको कम से कम तीन चार नंबर चाहिए विटामिन के तो याद कर लेना। तो विटामिन ए का नाम बताइए, अभी पढ़ के आए हम विटामिन ए का, वेरी गुड, रेटिनॉल, ठीक है, यही इसका केमिकल नेम होता है रेटिनॉल। अगला है सर्प के विष दंत कहलाते हैं, the poison teeth of snake are called, fangs, tusk, दोनों या इनमें से कोई नहीं। देखो सांप आप सभी ने देखा होगा, और सांप में जो जहर होता है उसी के दांतों में ही होता है, ठीक है। अगर उनको निकाल दिया जाए तो फिर जहर ही नहीं रहेगा उसमें। तो क्या कहलाते हैं बताइए, थोड़ा सा डायग्राम से समझने की कोशिश अगर हम करेंगे तो अच्छा रहेगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, आपका जो सांप होता है, ठीक है, इसमें ऊपर दो दांत होते हैं इस प्रकार के, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। और जब ये काटता है ना तो यही दांत चुभते हैं इंसान के, और जहर भी इसी से छोड़ते हैं। तो यहाँ पर सारा जहर इसके दांतों में ही होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन ने पूछा है वो इन्हीं दांतों के लिए हमसे पूछा है। सो यहाँ पर वो कहलाते हैं फैंगस, ठीक है, याद रखना फैंगस कहलाते हैं वो। जो भी आपने डायग्राम में देखा, फोटो में देखा ना, वो आपके जो आंसर होगा फैंगस कहलाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अगेन विटामिन का, मैंने पहले बोल रखा है कि विटामिन के तो चार पांच क्वेश्चन बनते हैं आपके। Which vitamin deficiency cause rickets, किस विटामिन की कमी से रिकेटस रोग होता है? ए, डी, ई, के। और इसका भी चार्ट मैंने आपको दिखाया था, विटामिन ए की कमी से क्या होता है, डी की कमी से क्या होता है, ई की कमी से क्या होता है, के की कमी से क्या होता है, ई की कमी से क्या होता है, पूरा का पूरा डायग्राम मैंने आपको दिखाया था, पढ़ाया था। चलो अगेन यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको। इसके लिए आपको ये पता होना चाहिए पूरा का पूरा चार्ट, जैसे बी की कमी से बेरी बेरी, ए की कमी से नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रतौंधी, ठीक है, बी थ्री से पेलेग्रा होता है, सी से स्कर्वी होता है, डी से रिकेटस होता है, है ना, के की कमी से लैक ऑफ ब्लड क्लॉटिंग यानी कि रक्त का थक्का नहीं बनता। तो इतना सा अगर आपको पता है तो आपको बहुत कुछ आता है, इसका मतलब एंट्रेंस एग्जाम आराम से कर लोगे आप। सो हाल ही में आपने देखा जो रिकेटस होता है विटामिन डी की कमी से होता है, और विटामिन डी किस में पाया जाता है? सूर्य की रोशनी में, राइट, विटामिन डी।
अगला थ्योरी वाला क्वेश्चन है कि सुअर का जो गोश्त होता है, मांस होता है, उसको क्या बोलते हैं? जैसे कि सबका अलग अलग होता है ना, कि जो बकरे का होता है उसको अलग बोलते हैं, मुर्गी का होता है उसको अलग बोलते हैं, है ना। तो यहाँ पर बोला गया है सूअर का, तो इसको बोला जाता है आपका फॉर्क, ठीक है। क्या बोला जाता है? फॉर्क बोला जाता है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, वैसे याद रखना है आपको फॉर्क, ठीक है। और जो आपके मुर्गे का होता है उसको चिकन बोला जाता है, ठीक है। और आपके जो बकरे का होता है उसको मटन बोला जाता है। इस प्रकार से नाम होता है इनका। अगला है आपका विटामिन डी का दूसरा नाम, ये लो कितने सारे क्वेश्चन आपके विटामिन से बनते हैं। विटामिन डी का दूसरा नाम यानी कि केमिकल नेम, तो अभी मैंने आपको ट्रिक बताई थी, रथ एक टोपी, यानी कि रत रेटिनॉल, थायमिन, एस्कॉर्बिक अम्ल और कैल्सीफेरॉल। चलो एक बार और देख लेते हैं, अगर याद नहीं है ना तो याद कर लेना अच्छे से, ठीक है। रत एक टोपी, रेटिनॉल, थायमिन, एस्कॉर्बिक अम्ल, कैल्सीफेरॉल, टोकोफेरॉल और फिलोक्विनोन। तो विटामिन डी का देख लो यहाँ पर क्या है, कैल्सीफेरॉल। तो ऐसे एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आपका बन सकता है, बी से बन सकता है, सी से बन सकता है, ई से बन सकता है। तो यहाँ पर कैल्सीफेरॉल कहाँ पर दे रखा है, पहले वाले में, तो ये आपका कैल्सीफेरॉल राइट ऑप्शन हो जाएगा, कैल्सीफेरॉल। अगला है आपका ओरिएंटल शोर किसके द्वारा होता है। तो सबसे पहले तो हमको समझना होगा कि ओरिएंटल शोर क्या होता है। तो ओरिएंटल शोर क्या होता है आपने देखा होगा, कभी ना कभी आपके साथ भी हुआ होगा ये घटना। चलो इसको पहले समझ लेते हैं ओरिएंटल शोर को। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे डायग्राम में, ये इस प्रकार का ओरिएंटल शोर होता है। कभी कभार इस प्रकार का भी ये हो जाता है, है ना, इस प्रकार का होठ के आसपास एरिया में, इसको ओरिएंटल शोर बोला जाता है। इस प्रकार का इसको ओरिएंटल शोर बोला जाता है। और आपको पता होना चाहिए क्योंकि आप मेडिकल फील्ड में जाने की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। तो ये होता है आपका ओरिएंटल शोर। तो हमको यही पता करना है कि किस कारण से होता है, किस वजह से होता है। ओके, तो यहाँ पर ये होता है आपका लिस्मानिया ट्रॉफी का नाम आपने सुना होगा, याद रख लेना। ये क्या है, प्रोटोजोआ होता है लिस्मानिया ट्रॉफी का। लिस्मानिया ट्रॉफी का कहाँ पर दे रखा है, ये दे रखा, तो ये इसका राइट ऑप्शन है लिस्मानिया ट्रॉफी का। प्रोटोजोआ इसको आप बोल सकते हो। लिस्मानिया ट्रॉपिका की वजह से ओरिएंटल शोर होते हैं, जो आपने अभी डायग्राम में देखे थे, लिस्मानिया ट्रॉपिका। अगला है, किस विटामिन की कमी से बेरी बेरी रोग होता है? The deficiency of vitamin cause by beri beri disease, thiamine, B six, D या फिर के। बेरी बेरी रोग, किससे होता है? तो विटामिन बी को क्या बोलते हैं? थायमिन। तो यहाँ पर सिंपल थायमिन कहाँ दे रखा है? फर्स्ट में, तो थायमिन हो जाएगा। तो देखो काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे सर हमको बहुत सारे एमसीक्यू चाहिए, तो हमने उपलब्ध करवा रखे अलग अलग चैनल पे। चलो चैनल का नाम मैं आपको बता देता हूँ। यूट्यूब पर अगर आप सर्च करोगे JK LOAN JOB तो ये चैनल आपको दिखेगा जहाँ पर 65,000 स्टूडेंट जुड़ चुके हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। यहाँ पर भी आपको एमसीक्यूज इसी प्रकार के मिलेंगे, पूरे के पूरे एमसीक्यूज यहाँ पर रोजाना नॉन स्टॉप आपको मिलेंगे। और इतना ही नहीं, इसके अलावा एक और चैनल है, आपको सर्च करना है GK MCQ MK, ये चैनल आपको दिखेगा। इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। दोनों चैनल बहुत इंपॉर्टेंट है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, JK LOAN JOB channel और GK MCQ MK channel. जाइए सब्सक्राइब कीजिए और रोजाना प्रैक्टिस क्वेश्चन पाइए निःशुल्क।